हलो फ्रेंड्स मैं शालू भावी एक बाए फिर से स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ग्यान वर्धक सूत्र में स्वापन दोश स्वापन दोश या नाइट फॉल के बारे में तो आप सबने सुना ही होगा ना सिर्फ सुना होगा बलकि आपने खुद भी इसे अपने साथ होते हुए अनभुस किया होगा आम दोर पर स्वापन दोश पुर्शों में ही होता है शायद आप भी यही सोचते होंगे पर आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगे कि सुपन दोश सिर्फ पुर्शों की ही समस्या नहीं है या सिर्फ पुर्शों को ही नहीं होता बलकि यह महिलाओं में भी होता है तो हो गए ना हैरान मेरी यह बात सुनकर तरहां ये बिलकुल सच है कि स्वपन दोश महिलाओं में भी होता है और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि महिलाओं में स्वपन दोश क्यों होता है और स्वपन दोश होने पर महिलाओं कैसा महसूस करती है साथ ही यह जालेंगे कि पुरुष और महिलाओं में होने वाले स्वपन दोश में क्या अंतर होता है तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि स्वपन दोश होता क्या है अक्सर स्वपन दोश की सनस्या पुरुषों में देखी जाती है इस सवस्था में जिसमें सोती वक्त अचानक पुरुष का लिंग उत्तीजित हो जाता है और लिंग से वेरे निकल जाता है जिसमें पुरुष के कपड़े गीले हो जाते हैं और पुरुष को ऐसा रगता है कि उसने पैशाप कर दिया और गीले पन के कारण उसकी नेंद खु होता है जब पूरश किसी रंगीन सपनय में खोया होता है और सपनयya में वह ऐसे खो जाता है कि मालॉँ वह सच में वह सब कर रहा है जो सब ayudar होता है अगर मैं आपको बताओ कि ठीक ऐसा ना कर दो मतलब महिलाओं को भी स्वपनदोश होता है पर पुरुष और महिलाओं में होने वाले स्वपनदोश में कुछ फरक होता है जैसे कि महिलाओं को जब स्वपनदोश होता है तो उनके कपड़े गीले नहीं होते बस योनी में गीलापन और चिकनाई हो जाती है ऐसा इसलिए होत बाई तो महिलाओं को यह पता भी नहीं चलता कि उन्हें सप्धोश हुआ है। वह तीव यौन एहसास से गुजरती है। युवा वस्ताया पती से बहुत दिनों तक दूर रहने पर कई बाई महिलाओं में तेज यौन इच्छा होती है। और सोते वक्त अकेले बन में उत्तेजित होने पर स्वबंदोश होता है साथ ही कुछ अन्यकारण भी हैं जो कि महिलाओं में स्वबंदोश का कारण बनते हैं जैसे कि टाइट पैंटी का पहनना, सोते वक्त जांगू के बीच हाथ दबा कर सोना जिससे योनी में घर्शन उत्पन होता है और स्वबंदोश के कारण योनी अंदर से गीली और चिक्नी हो जाती है और उनकी नीम्द खुल जाती है हाला कि महिलाओं के शरीर की बनावट कुछ ऐसी होती है कि 85 परतिशत महिलाओं को स्वबंदोश का एहसास ही नहीं हो पाता पर इन सब बातों में एक बात तो बिल्कुल सच है कि स्वबंदोश महिलाओं को भी होता है तो दोस्तों मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीस वीडियो को लाइक करना बिलकुल भी मत भूलना अभी के लिए बस इतना ही मैं आपके प्यारे शालू भावी जल्दी ही आपके लिए ऐसे और वीडियो लेकर आऊंगी तब तक के लिए गुद्बाई मेरा वीडियो देखने के लिए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद